Hello everyone, welcome to the channel. तो चलिए दोस्तों कंटिन्यू करते हैं Insights IAS का Prelims 30 का मैगजीन। दोस्तों हम लोग Prelims 30 मैगजीन कवर कर रहे थे और हम लोगों ने कुछ टॉपिक कवर कर लिए थे। आज के बचे हुए टॉपिक कवर करते हैं दोस्तों। पहला टॉपिक है वो है उधमपुर, जो जम्मू कश्मीर का डिस्ट्रिक्ट है। यहाँ पे अर्थक्वेक ऑब्जर्वेटरी हाल ही में सेटअप करी गई थी, इसी वजह से टॉपिक न्यूज़ में आ गया। समझते हैं दोस्तों, ये जो अर्थक्वेक ऑब्जर्वेटरी सेटअप करी गई है ये कौन से एफर्ट के तहत सेटअप करी गई है दोस्तों? एक एफर्ट लिया जा रहा है गवर्नमेंट के द्वारा, वो है सिस्मिक माइक्रोजोनेशन, ठीक है। इसी एफर्ट के तहत ये अर्थक्वेक ऑब्जर्वेटरी सेटअप करी गई थी। और ये सिस्मिक माइक्रोजोनेशन जो है इसका एम सिंपल है, जनरेट करना वाइटल टेक्निकल को, ठीक है, वाइटल जियो टेक्निकल को और सिस्मोलॉजिकल पैरामीटर्स को। ये जियो टेक्निकल, जियो टेक्निकल और सिस्मोलॉजिकल पैरामीटर्स किस चीज़ के लिए डेवलप करना है दोस्तों? हम लोगों को डेवलप करना है earthquake risk resilience building design codes for in for structure and infrastructures, ठीक है। तो दोस्तों ये इसीलिए सिस्मोलॉजिकल पैरामीटर्स डेवलप करे जा रहे हैं ताकि जो भी बिल्डिंग यहाँ पर बने ये बिल्डिंग इन कोड्स को फॉलो करते हुए बने, अर्थक्वेक वगैरह जो रिजिलियंट कोड है ना उनको फॉलो करते हुए बने, ठीक है। Specifically it has initiated action for the setting up of earthquake early warning system. सोचिए इसने दोस्तों अर्थक्वेक अर्ली वार्निंग सिस्टम भी इसी के तहत सेटअप करा गया। किसके तहत? सिस्मो, सिस्मिक माइक्रोजोनेशन के तहत, on pilot basis for a small area in the Himalayas. Jammu Kashmir आपको पता है ये वेस्टर्न मोस्ट एक्सटेंशन है हिमालयाज का, और उधमपुर जो डिस्ट्रिक्ट है ये दो मेजर सिस्मोजेनिक फॉल्ट्स के बीच में लाई करता है। कौन कौन सी? पहला है मेन फ्रंटल थ्रस्ट, दूसरा है मेन बाउंड्री थ्रस्ट। इन दोनों के बीच में ये उधमपुर डिस्ट्रिक्ट लाई करता है। इसी वजह से यहाँ ये जो जम्मू कश्मीर वाला इलाका है ये बहुत ही ज़्यादा मतलब मेन फैक्टर पोटेंशियल वाला फैक्टर है, मतलब ये दो मेन पोटेंशियल फैक्टर है एमबीटी और ये कौन सा, ये एमएफटी, जिसकी वजह से जम्मू कश्मीर में क्या अर्थक्वेक आता है दोस्तों, ठीक है। I hope आपको क्लियर हुआ होगा। अगला टॉपिक है मिलेट्स का, है ना। मिलेट्स समझते हैं न्यूज़ में क्यों आ गया। Minister of state for ministry of, uh, minister of food processing industries inaugurates the national conference on millets on the theme the future super food for India. तो दोस्तों इन्होंने हाल ही में एक कॉन्फ्रेंस इनॉग्रेट करी थी और इस कॉन्फ्रेंस की थीम क्या थी? The super, the future super food for India, ठीक है। तो इसी वजह से टॉपिक न्यूज में आ गया था मिलेट का। तो मिलेट को दोस्तों वो याद रखिए the future super food for India भी कहा जाएगा। Millets are a group of highly variable small seeded grasses, ठीक है, widely grown around the world as a cereal crops. इनको सीरियल क्रॉप्स के तौर पे उगाया जाता है या ग्रेन्स के तौर पे फॉर फॉडर और ह्यूमन फूड। तो दोनों के लिए दोस्तों, जानवरों के लिए भी फॉडर, फॉडर के तौर पे भी इस्तेमाल करा जाता है और ह्यूमन फूड के तौर पे भी।
मिलेट्स इन इंडिया के बारे में जान लेते हैं। आपको पता है मिलेट्स में इन इंडिया में दोस्तों आपको क्या क्या पाया जाता है? ज्वार मिल जाएगा, जिसको इंग्लिश में स्वर्गम कहा जाता है, बाजरा इंग्लिश में पेर्ल मिलेट, रागी, ठीक है, and varieties of small millets like kodo, kutki, chana, सांबा, ये सारे के सारे मिलेट्स के अंदर आते हैं दोस्तों, ठीक है। मेजर प्रोड्यूसर कौन है भारत में मिलेट्स के, वो देख लीजिए, राजस्थान है, आंध्र प्रदेश है, तेलंगाना, कर्नाटका, तमिलनाडु, महाराष्ट्र, गुजरात, हरियाणा। तो आप कह सकते हो भारत का जो मेजरली साउदर्न पार्ट है, साउदर्न हिस्सा है, वहां पे मिलेट्स की ज्यादा खेती होती है। सुपर फूड, भाई इसको सुपर फूड क्यों कहा जाता है? मिलेट्स आर लो कॉस्ट, याद रखिए, क्योंकि मिलेट जो उगाए जाते हैं ये लो कॉस्ट में उगाए जाते हैं, and are rich in iron, calcium, magnesium and anti antioxidants, ठीक है। Example ragi is, is known to have highest calcium content. तो देखिए, तो कहने का मतलब ये है कि इनसे इन, इनको उगाने में कॉस्ट कम आता है, लेकिन इनके फायदे बहुत ज़्यादा हैं, ठीक है। क्लाइमेट रिजिलियंट भी है, they are also harder and drought resistant crop with short growing season and lower water requirement. तो इस वजह से भी ये सुपर फूड कहे जाते हैं, क्योंकि देखिए इनको वाटर का काफ़ी कमी चाहिए होती है और शॉर्ट पीरियड में ही ग्रो हो जाते हैं, ठीक है। आप देख सकते हैं मिलेट्स में, millets are full of anti antioxidant vitamin minerals, they are gluten free and have high fibre content, ठीक है। अगला टॉपिक है वो है missing easterly winds leave north west rain deficit north east deluge IMD. तो ठीक है दोस्तों, इसी वजह से टॉपिक न्यूज में आ गया था। समझते हैं, while all India rainfall was 18% short of normal, Assam and Meghalaya were submerged in the record rainfall last week. तो देखिए पूरे देश में देखा जाए तो देखा गया कि पूरे ओवरऑल देश में 18% जो है रेन की कमी देखी गई है ना, 18% रेन की कमी देखी गई। लेकिन वहीं आसाम और मेघालय पर्टिकुलर इन दो स्टेट्स की बात करी जाए तो लास्ट वीक, मतलब जब जून की बात हो रही है, तो जून में जब यहाँ पे बारिश आई थी तो जो आसाम और मेघालय हैं इनके बहुत सारे इलाके सबमर्ज्ड हो गए थे, डूब गए थे। शोज इंक्रीजिंग रेनफॉल इन वेरिएबिलिटी, तो यहाँ पे देखा जा रहा है कि आसाम और मेघालय में बहुत ही ज्यादा रेन देखी गई थी। रेनफॉल वेरिएबिलिटी क्या होता है, वैसे तो आपको नाम से पता चल रहा है कि रेनफॉल वेरिएबिलिटी मतलब कहीं पे ज्यादा रेन होना, कहीं पे कम होना। The degree to which rainfall amounts vary across an area और through time is an important characteristic of climate of an area. तो नाम से देख लीजिए रेनफॉल वेरिएबिलिटी क्या है कि भाई degree to which rainfall amounts vary, तो भाई किस हिसाब से जो रेनफॉल है वेरी करती है, एरिया के हिसाब से और टाइम के हिसाब से, तो हम उसी के कहेंगे कि रेनफॉल वेरिएबिलिटी आ रखी है। This subject area is meteorology, meteorology और climatology is called rainfall variability. There are two types of rainfall variability. कौन कौन से दो टाइप के होते हैं? पहला है एरियल और दूसरा है temporal. The study of the latter is important in understanding the climate change. तो आपको टेम्पोरल की स्टडी कम, अगर मतलब क्लाइमेट चेंज का क्या इंपैक्ट है रेनफॉल को लेकर, अगर उसको समझना है तो टेम्पोरल को स्टडी करना ज्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है।
आप देख सकते हैं यह मैप बना हुआ है, एनुअल रेनफॉल वेरिएबिलिटी भारत में कहाँ कित, कहाँ कितनी रेनफॉल होती है, ठीक है, आप देख सकते हैं पूरा मैप। अगला जो टॉपिक है वो है सनस्पॉट का। समझते हैं सनस्पॉट, वैसे तो नाम से पता चल रहा है सूरज के ऊपर धब्बे। A huge sunspot that is directly facing Earth has grown to be twice the size of Earth. देखिए एक बहुत ही बड़ा सनस्पॉट जो है और ये डायरेक्टली फेस कर रहा है किसको, अर्थ को फेस कर रहा है, और ये ग्रो हो चुका है twice the size of earth, earth के मतलब दुगना साइज का हो चुका है। And its width has doubled in just 24 hours, और इसकी चौड़ाई भी 24 घंटों में ही डबल हो चुकी है, ठीक है। सनस्पॉट्स क्या होते हैं? Sunspots are the area that appear dark in the surface. ये तो आपको पता है ना, सन के ऊपर जो काले काले धब्बे होते हैं उन्हीं को सनस्पॉट कहा जाता है। They appear dark because they are cooler. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको पता होना चाहिए। जो डार्क स्पॉट होते हैं ना सूरज के ऊपर, वो ठंडे होते हैं, ठीक है, compare to the other parts of the sun. ये तो आपको पता है ना, जहाँ पे काला होगा वहाँ पे ये देखिए ना जो डार्क स्पॉट है ये ज्यादा ठंडे है as compare to the this part, ठीक है। Solar flares are a sudden explosion of energy caused by tangling, cross और reorganizing of magnetic field lines near sunspot. तो आपको पता है ना सोलर फ्लेयर्स भी निकलती रहती हैं यहीं सूरज में से, आग कहा जाता है हिंदी में, आग की लपटें, ठीक है। अब समझते हैं Udaipur bird, bird village is set to be declared a wetland. तो दोस्तों उदयपुर का जो बर्ड विलेज है इसको डिक्लेयर करा जाने वाला है क्या, एक वेटलैंड के तौर पर इसको डिक्लेयर करा जाने वाला है। Recognised as the bird village following community driven conservation efforts. तो यहाँ पे दोस्तों कम्युनिटी का बहुत ज़्यादा सहारा लिया गया इन बर्ड, इस बर्ड विलेज को, अ, कंजर्व करने के लिए, ठीक है। Menar in Uday, Uday, Udaipur district is set to be notified as Rajasthan new wetland. तो यह देखिए मेनार जो है जो कि उदयपुर में पाया जाता है, ये राजस्थान का नया वेटलैंड घोषित होने वाला है। This will pave the way for getting the Ramsar site status for this rural heartland of the Mewar region. तो आपको पता है रामसार साइट में अगर आपको एंटर होना है तो उससे पहले आपको वेटलैंड घोषित होना बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर अभी बात करी जाए तो राजस्थान के पास सिर्फ और सिर्फ दो वेटलैंड रिकॉग्नाइज्ड हैं, अ, दो वेटलैंड जो कि रिकॉग्नाइज्ड है रामसार साइट के तौर पर, वो कौन-कौन से हैं? पहला है केवलादेव, अ, घाना जो कि भरतपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है, और दूसरा है सांभर सॉल्ट लेक जो कि जयपुर डिस्ट्रिक्ट में आता है। ये दो मात्र रामसार साइट है उत्तर, अ, स-, अ, क्या कहते हैं राजस्थान में दोस्तों, ठीक है। अगला टॉपिक है वो है यूरेनियम डिपॉजिट इन राजस्थान। तो राजस्थान में यूरेनियम डिपॉजिट देखते हैं। Huge reserve of uranium was found at Rohil. Rohil इलाका है दोस्तों जिसको खांडेला तहसील में के अंदर आता है। ये रोहिल इलाका कौन सा? खांडेला तहसील के अंदर इन सीकर डिस्ट्रिक्ट। कौन से डिस्ट्रिक्ट में? सीकर डिस्ट्रिक्ट में। तो यहाँ पर बहुत ज़्यादा यूरेनियम के रिजर्व्स मिले हैं, which is over 120 kilometre from the state capital Jaipur. और ये इलाका जो है जयपुर से 120 किलोमीटर दूर पर है। स्टेटस की बात की जाए After Jharkhand and Andhra Pradesh, Rajasthan is the third state where uranium is considered one of the rare minerals in the world has been found. तो याद रखिए, ऐसे क्वेश्चन बना देंगे कि क्या सिर्फ और सिर्फ राजस्थान में यूरेनियम के रिजर्व मिले हैं, वो गलत हो जाएगा। याद रखिए आंध्र प्रदेश में भी मिल चुके हैं, इसके अलावा झारखंड में भी मिल चुके हैं। तो थर्ड स्टेट बना है राजस्थान जहाँ पर हमें यूरेनियम के रिजर्व मिले हैं। वर्ल्ड की बात करी जाए तो लार्जेस्ट प्रोड्यूसर पूरे वर्ल्ड में यूरेनियम का कौन सा है, वो है कजाकिस्तान। नाम याद कर लीजिए कजाकिस्तान, सेकंड नंबर पे कनाडा और थर्ड नंबर पे ऑस्ट्रेलिया आता है। कजाकिस्तान का नाम इंपॉर्टेंट है। इंडिया बहुत सारा यूरेनियम जो है इंपोर्ट करता है कजाकिस्तान से और कनाडा से, इन दोनों देशों से। कमर्शियल की बात करी जाए तो Rajasthan government has forayed into the field of uranium mining by issuing a letter of intent to the Uranium Corporation of India. ठीक है, यूज की क्या है, मतलब यूरेनियम का कहाँ कहाँ यूज होता है। Uranium is mainly used for generating electricity and also for nuclear energy. यहाँ के लिए इस्तेमाल होता है, मेडिसिन के लिए भी होता है, डिफेंस इक्विपमेंट और फोटो, फोटोग्राफी के लिए। तो यूज तो बहुत सारे हैं। ठीक है, अगला है जीएस पेपर टू के टॉपिक समझते हैं। ठीक है, जीएस पेपर टू के, सॉरी जीएस पेपर टू के ही कवर कर रहे हैं यहाँ पे, एक्चुअली यूरेनियम का और समझते हैं। कैरेक्टरिस्टिक समझ लेते हैं यूरेनियम के। Uranium is silvery white metallic chemical element. Uranium 235 its isotope की बात हो रही है, is the only naturally occurring isotope capable of sustaining nuclear fission. ठीक है, न्यूक्लियर फिशन और फ्यूजन के बारे में आपने पढ़ रखा होगा। अगला टॉपिक है वो है missing easterly winds leave north west rain deficit north east deluged IMD. ये दोबारा एक्चुअली टॉपिक आ गया। देखिए ये अभी मैंने आपको ऊपर पढ़ाया था ना, रेनफॉल जो है इंडिया में लगभग अठारह परसेंट शॉर्ट देखी गई, वहीं यहाँ पे जो असम और मेघालय है वहाँ पे डबल देखी गई थी। तो ये दोबारा एक्चुअली इन्होंने टॉपिक को पब्लिश कर दिया है। ठीक है, अब कुछ गवर्नमेंट के इंपॉर्टेंट इनिशिएटिव्स को स्टडी कर लेते हैं। कौन कौन से गवर्नमेंट ने इनिशिएटिव लिए हैं। पहला है सी I S S application. ये क्या एप्लीकेशन है समझते हैं। National Commission for Protection of Child Rights है ना, एन सी पी सी आर के बारे में आपने पढ़ रखा होगा। इन्होंने लॉन्च करा है C I S S application under Bal Swaraj portal. तो बाल स्वराज पोर्टल चला रही है ये National Commission for Protection of Child Rights, और इसी के तहत इन्होंने C I S S application launch करा है। इस एप्लीकेशन के जरिए ये लोग हेल्प करना चाहते हैं in the rehabilitation process of children in street situation. तो जो, जो भी बच्चे स्ट्रीट में रहते हैं उनके रिहेबिलिटेशन करने में मदद मिलेगी इस एप्लीकेशन के जरिए। The C I S the C I S S application is used for receiving data of children in street situation from all the states and union territories. तो हर जगह से डाटा इकट्ठा करा जाएगा। Tracking their rescue rehabilitation process, the initiative is taken under the direction of the Supreme Court of India. तो सुप्रीम कोर्ट ने डायरेक्शन दी थी, उसी के तहत ये इनिशिएटिव लिया जा रहा है। अब बाल स्वराज के बारे में जान लेते हैं। बाल स्वराज पोर्टल, आपको पता है बाल स्वराज पोर्टल जो है ये एनसीपीसीआर ने लॉन्च करा था for online tracking and digital real time monitoring mechanism of the children in need care and protection. तो इनके लिए लॉन्च करा गया था। ठीक है, अगला टॉपिक है वो है मुख्यमंत्री मातृ शक्ति योजना। समझते हैं मुख्यमंत्री मातृ शक्ति योजना ये न्यूज में क्यों आ गया। गुजरात गवर्नमेंट ने हाल ही में रिसेंटली लॉन्च करा है it for maternal nutrition के लिए। तो याद रखिए ये योजना किसने शुरू करी है? गुजरात गवर्नमेंट ने शुरू करी है मुख्यमंत्री मातृशक्ति योजना। और किस लिए लॉन्च करी है? ताकि जो वुमेन है उनके न्यूट्रिशन में क्या करा जा सके, इंप्रूवमेंट करी जा सके दोस्तों, ठीक है। मैटरनल न्यूट्रिशन में अंडर द मुख्यमंत्री मा-, मातृशक्ति योजना प्रेग्नेंट और लैक्टेटिंग मदर जो है will be given two K G of chickpeas, ठीक है, दो के जी दिया जाएगा। इसके अलावा वन के जी, एक के जी तूर दिया, तूर दाल दी जाएगी और एक K G edible oil free of cost दिया जाएगा हर महीने आंगनवाड़ी से, ठीक है, जो भी आंगनवाड़ी सेंटर खोल रखे होंगे गुजरात में उनके जरिए दिया जाएगा। और ऐसा अनुमान लगाया जा रहा है कि 1.36 लाख वुमेन जो है benefit, will benefit from the scheme, तो इतनी लाख वुमेन को जो है फायदा पहुंचेगा स्कीम के जरिए। और भी स्कीम जो चलाई जा रही है वुमेन के लिए या मैटरनल वुमेन के लिए वो देख लीजिए। पहला है Poshan Sudha Yojana, it offers nutrition meals a day to pregnant और लैक्टेटिंग वुमेन के लिए, ये भी गुजरात गवर्नमेंट के द्वारा स्कीम चलाई जा रही है। अगला है राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल। समझते हैं राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल क्यों न्यूज में आ गया। अ कॉमन राष्ट्रीय पुरस्कार portal has been developed by government. तो इन्होंने हाल ही में गवर्नमेंट ने एक कॉमन राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल डेवलप करा है और इस पोर्टल के जरिए ये लोग इनवाइट करना चाहते हैं नॉमिनेशन फॉर वेरियस अवार्ड्स, है ना। भारत सरकार आपको पता है बहुत सारे अवार्ड्स देती है, तो उसी के लिए नॉमिनेशन इनवाइट करना चाहती है in order to bring all the awards of different ministries और डिपार्टमेंट और agencies under one digital platform. अभी आपको पता है अलग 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 मिनिस्ट्री जो है आपने जो अलग अलग अवार्ड उन्होंने तय कर रखे हैं उसके लिए अलग अलग वेबसाइट बना रखी है, अलग अलग पोर्टल बना रखा है, लेकिन अब ये एक ही पोर्टल बना दिया गया जिसके जरिए सारे डिपार्टमेंट और एजेंसी के जो भी अवार्ड्स होते हैं इसी पोर्टल के थ्रू नॉमिनीज इन्वाइट करे जा सकते हैं। This portal will help in ensuring transparency, obviously transparency आएगा, पब्लिक पार्टनरशिप भी बढ़ेगी, जन भागीदारी भी, क्योंकि लोग जो है अपना नॉमिनेशन भेज सकते हैं। It has been created with the aim of facilitating citizens to nominate individuals और organisation for various awards constituted by government. तो आप भी दोस्तों इस पोर्टल पर जाकर किसी बंदे के लिए आप नॉमिनेट करना चाहते हो, आप भी नॉमिनेट कर सकते हो। इस बंदे ने कुछ अच्छा काम करा है। अगला है पीएम ई विद्या। समझते हैं पीएम ई विद्या न्यूज में क्यों आ गया। Central institute of educational technology, जिसको सी आई ई टी कहा जाता है शॉर्ट में, a constituent unit of NCERT, और याद रखिए ये एनसीईआरटी का ही पार्ट है सी आई ई टी का, ठीक है। और सी आई ई टी जो है gets UNESCO recognition for use of ICT in school education. तो दोस्तों इन्होंने यूनेस्को ने हाल ही में central institute of educational technology को रिकॉग्नाइज करा है। क्यों रिकॉग्नाइज करा है? क्योंकि इन्होंने स्कूल्स में आईसीटी का इस्तेमाल करा है दोस्तों, ठीक है।
It has won UNESCO King Hamad bin Isa Al Khalifa prize. तो इस प्राइज का नाम याद रख लीजिए, याद इन्होंने जीता है फॉर द ईयर 2021। प्रधानमंत्री ई विद्या जो कि आपको पता है 2020 में लॉन्च करी गई थी, ये प्रोग्राम है जो कि प्रोवाइड करता है multi mode access to the digital education. तो दोस्तों डिजिटल एजुकेशन प्रोवाइड करने के लिए पीएम ई विद्या लॉन्च करा गया था। It consist of many educational TV channel और पीएम ई विद्या के तहत ही बहुत सारे टीवी चैनल्स खोले गए थे, रेडियो पॉडकास्ट खोले गए थे, ई लर्निंग कंटेंट खोले गए थे। जब आपको पता है ना भारत में लॉकडाउन लग रखा था उसी टाइम पे ये सब कुछ खोला गया था दोस्तों, ठीक है। आप देख सकते हैं what is PM e Vidya programme, आप देख सकते हैं इसके तहत कितने स्टूडेंट को बेनिफिट पहुंचाया जाएगा। अगला है श्रेष्ठ स्कीम। समझते हैं श्रेष्ठ स्कीम न्यूज में क्यों आ गई। मिनिस्ट्री ऑफ सोशल जस्टिस और एम्पावर ने, एम्पावरमेंट ने हाल ही में लॉन्च करी है श्रेष्ठ स्कीम, और श्रेष्ठ स्कीम का फुल फॉर्म भी है। श्रेष्ठ स्कीम का फुल फॉर्म है scheme for residential education for students in high school in targeted areas. तो ये इसका फुल फॉर्म है, फिर से पढ़ देता हूँ, scheme for residential education for students in high school in targeted area. The scheme will benefit, किसको बेनिफिट करेगी? SC students who could not reach to the, uh, for the higher quality education, SC students की मदद करी जाएगी। और ये प्रोवाइड करेगी high quality education for meritorious but poor SC students in CBSE affiliated reputed residential school across the country, ठीक है। तो स्पेशली एससी कैटेगरी के लिए बनाई गई है। एलिजिबिलिटी देख लीजिए, the students belonging to the schedule caste जो कि क्लास एट्थ या टेंथ में स्टडी कर रहे हैं in the current academic year, and students belonging to the marginalised income, ठीक है, group within the SC community whose parental annual, uh, parental annual income up to 2.5 lakh are eligible. तो ये सारे के सारे एलिजिबल हैं। सिलेक्शन देख लीजिए कैसे सेलेक्ट करा, सेलेक्ट करा जाएगा इनको। They are selected through a transparent mechanism through national entrance test for Shreshtha. तो इसके लिए एक एंट्रेंस टेस्ट करवाया जाएगा और उसी के आधार पर, आधार पर दोस्तों इनको सेलेक्ट करा जाएगा। और ये जो एग्जाम है या एंट्रेंस टेस्ट है कौन कंडक्ट करेगा? कंडक्ट करा जाएगा नेशनल टेस्टिंग एजेंसी, जिसको एनटीए शॉर्ट में कहा जाता है, for class ninth and eleventh student. अगला है प्रधानमंत्री आदि आदर्श ग्राम योजना। समझते हैं ये टॉपिक न्यूज में क्यों आ गया। इसको लॉन्च करा है ministry of tribal affairs. Ministry का नाम याद कर लीजिए, आप कहीं आदर्श ग्राम योजना के तहत मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती के साथ कंफ्यूज कर सकते हैं, नहीं, याद रखिए मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने लॉन्च करा है for faster development of tribal village, और इसके जरिए ट्राइबल विलेज को डेवलप करा जाएगा। It will help in convergence and coordination of various schemes. बहुत सारी स्कीम चलाई जा रही हैं तो उनका कन्वर्जेंस करा जाएगा और उसमें कोऑर्डिनेशन करा जाएगा, ठीक है। सिमिलर टू आदर्श ग्राम योजना, आपको पता है एक आदर्श ग्राम योजना भी चलाई जा रही है। It will also allow convergence with aspirational district programme. ये भी आपको पता है गवर्नमेंट प्रोग्राम चला रही है एस्पिरेशनल डिस्ट्रिक्ट प्रोग्राम, इसके साथ भी कन्वर्जेंस करने में भी मदद मिलेगी, ठीक है।
अगला टॉपिक है निपुण। निपुण का फुल फॉर्म है it is different from the Nipun Bharat. तो याद रखिए एक निपुण भारत जो है वो डिफरेंट है, ठीक है, मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के द्वारा जो चलाई जा रही है वो डिफरेंट है। तो याद रखिए दोस्तों जो मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन स्कीम चला रही है निपुण, ये उससे डिफरेंट है, ये वाली निपुण, ठीक है। तो नाम एक ही जैसे हैं लेकिन डिफरेंट है। Union minister of housing and urban affairs ने लॉन्च कराया अ प्रोजेक्ट नेम्ड, और निपुण का फुल फॉर्म क्या है देख लीजिए, national initiative for promoting upskilling of Nirman, Nirman workers. जो भी आपको पता है बिल्डिंग वगैरह में जो वर्कर काम करते हैं उन्हीं की स्किल को इंप्रूव करने के लिए ये किसके द्वारा स्कीम चलाई जा रही है, मिनिस्ट्री ऑफ हाउसिंग और अर्बन अफेयर्स के द्वारा। For the promotion of upskilling of 1 lakh Nirman workers. Nirman workers आपको पता है ना जो बिल्डिंग वगैरह में काम करते हैं उनकी ही अपस्किलिंग करी जाएगी। It comes under ministry of housing and urban affairs day NULM. Day NULM क्या है दोस्तों, नेशनल अर्बन लाइवलीहुड मिशन, ये तो आपको पता ना चला रही है गवर्नमेंट, उसी के तहत ही आता है। It will train, train construction workers to access self employment, skilled wage employment opportunities. तो इसके लिए इनको स्किल करा जाएगा। Implementation will be done by, किसके द्वारा इंप्लीमेंट करा जाएगा, नेशनल स्किल डेवलपमेंट कॉर्पोरेशन, इसके द्वारा इंप्लीमेंट करा जाएगा। कंस्ट्रक्शन आपको पता है ये बहुत ही बड़ा लार्जेस्ट सेक्टर है जिसमें बहुत सारे एम्प्लॉयर्स जो हैं काम करते हैं, ठीक है, और कंट्रीब्यूट करता है इंडिया की जीडीपी में कितना, 9%। तो इस वजह से इनको स्किल करवाना बहुत ज़्यादा जरूरी है। अगला है biotechnology industry research assistance council, जिसको शॉर्ट में बिराक कहते हैं। ये समझते हैं biotechnology industry research assistance council news में क्यों आ गया। To mark the completion of 10 years of setting up of the biotechnology industry research assistance council, तो इसको याद रखिए 10 साल पूरे हो गए हैं सेटअप करे हुए। बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो 2022 वाज लॉन्च, तो 10 साल पूरे हो चुके थे, इसी के आधार पर एक बायोटेक स्टार्टअप एक्सपो 2022 आयोजित करा गया था दोस्तों। और इसके आयोजन करते समय इसकी थीम क्या रखी गई थी, थीम थी दोस्तों बायोटेक स्टार्टअप इनोवेशंस, ठीक है। और टुवर्ड्स क्या है, टुवर्ड्स, एक सेकंड दोस्तों, टुवर्ड्स आत्मनिर्भर भारत। अब समझ लेते हैं बिराक के बारे में, ये बिराक है क्या। BIRAC is not for profit public sector enterprise, तो याद रखिए ये एक पब्लिक सेक्टर एंटरप्राइज है, setup by department of biotechnology के द्वारा सेटअप करी गई थी। ऑब्जेक्टिव सिंपल है, स्ट्रेंथन करना और एम्पावर करना एमर्जिंग बायोटेक एंटरप्राइज को, ठीक है, ताकि ये लोग जो है अंडरटेक कर सकें स्ट्रेटेजिक रिसर्च और इनोवेशंस, ताकि इस रिसर्च और इनोवेशन के जरिए ये एड्रेस कर सकें क्या, nationally relevant product development needs को। फंक्शंस क्या है बिराक के देख लीजिए, प्रोवाइड करना access to risk capital through targeted funding, दूसरा है टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करना, तीसरा है आईपी मैनेजमेंट और हैंड होल्डिंग करना schemes that help bring innovation excellence to the biotech firms and make them globally competitive. ये सारे के सारे इनके फंक्शन हैं, ठीक है। अगला टॉपिक है वो है जस्ट ट्रांजिशन डिवीजन। समझते हैं जस्ट ट्रांजिशन डिवीजन न्यूज में क्यों आ गया, ठीक है। For the first time ever the union ministry of coal will have just transition division. तो याद रखिए मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने तय करा है कि ये जस्ट ट्रांजिशन डिवीजन जो है अपनी मिनिस्ट्री में बनाएंगे, which will draft sustainable coal mine. और ये दोस्तों जस्ट जस्ट ट्रांजिशन डिवीजन क्या किस चीज में मदद करेगा? ये दोस्तों ड्राफ्ट करेगा sustainable coal mine closure plans. आपको पता है बहुत सारी माइनिंग हो जाती हैं, कर लेते हैं, माइनिंग के बाद बहुत बड़ा गड्ढा हो जाता है ना, उसको क्लोज करने में बाद में बहुत सारा अच्छे से प्लान नहीं बन पाता, तो कोल माइन को क्लोजर प्लान तैयार करेगी for areas economically dependent on dry fuel. ठीक है, देख लीजिए just transition in India in an inquiry an inquiry into the challenges and opportunities for the post coal future. तो पोस्ट कोल के बाद, कोल निकालने के बाद उसका क्या फ्यूचर है माइनिंग वाले इलाके का। ठीक है, अगला है टेक्सटाइल पार्क। समझते हैं टेक्सटाइल पार्क न्यूज में क्यों आ गया। Central government wants to create 75 textile hubs across the country on the lines of Tripura to generate and jobs and support higher textile exports. तो इस वजह से दोस्तों ये टॉपिक न्यूज में आ गया। गवर्नमेंट जो है 75 टेक्सटाइल हब्स को पूरे भारत में क्रिएट करना चाहती है। ठीक है, अब किसके तरह पे दोस्तों, त्रिपुर में ऑलरेडी एक टेक्सटाइल पार्क सेटअप कर रखा है, तो इसी के आधार पर सेटअप करा जाता है। तो समझते हैं त्रिपुर जो केस है इसी के आधार पर क्यों, देख लीजिए। Tripura garment export in 2021-22 were 30,000। सोचिए इसी टेक्सटाइल हब में या टेक्सटाइल पार्क में ही कितने एक्सपोर्ट करा, 30,000 करोड़ का। The garment industry in Tripura provided direct employment to 6 lakh people. सोचिए इतने लाख लोगों को एम्प्लॉयमेंट मिलती है, और indirect employment to 4 lakh people. ठीक है, also nearly 70% of these worker were women. सोचिए इतना फायदा वुमेन को भी पहुंच रहा है। People from the marginalise section, तो जो मार्जिनलाइज सेक्शन से आते हैं उनको इतना सारा बेनिफिट मिल रहा है। अब स्टेटस देख लेते हैं of India. Almost 4 crore people were employed across the textile value chain. तो याद रखिए इतने लोग जो हैं टेक्सटाइल वैल्यू चेन में एम्प्लॉयमेंट पा रहे हैं in the country. According to the study, after agriculture the textile and garment sector is the second biggest employer. ये तो इंपॉर्टेंट डाटा है, आप याद कर सकते हो ऐसे भी, क्योंकि आप मेंस में अगर टॉपिक आ जाता है ना टेक्सटाइल को लेकर, तो आप ऐसे लिख सकते हो भाई एग्रीकल्चर के बाद जो सेकंड ज्यादा, सेकंड मोस्ट एम्प्लॉयमेंट जो लोगों को मिलती है वो टेक्सटाइल सेक्टर में ही मिलती है। ठीक है, India is the world's fifth largest exporter of apparel, ये भी आपको डाटा पता होना चाहिए। ये सारे के सारे पॉइंट जो है मेंस के लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है दोस्तों, अब पीएम मित्रा के बारे में जान लेते हैं, ये क्या है। Government will set up 7 mega integrated textile region apparel, तो इसी को पीएम मित्रा कहा जाता है। पीएम मित्रा का फुल फॉर्म पता चल गया ना, mega integrated textile region apparel setup करेगी टोटल 7, कितने 7 parks. Mitra park aim to integrate entire textile value chain. तो दोस्तों इन मित्रा पार्क के जरिए करना चाह, क्या चाहती है गवर्नमेंट, तो गवर्नमेंट इंटीग्रेट करना चाहती है जितने भी हमारे भारत में टेक्सटाइल, मतलब एंटायर टेक्सटाइल वैल्यू चेन जितने भी है ना उनको इंटीग्रेट करना चाहती है, है ना। इंटीग्रेट कैसे, जैसे स्पिनिंग भी इंटीग्रेट हो जाए, वीविंग भी, प्रोसेसिंग, डाइंग, प्रिंटिंग, ये सारे के सारे इंटीग्रेट हो सके to garment manufacture at one location. ठीक है, mega integrated textile region and apparel, जिसको पीएम मित्रा शॉर्ट में कहा जाता है। आप देख सकते हैं cabinet approval approve setting up of 7 Mitra parks, तो इतने setup 7 Mitra park setup करे जाएंगे और आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं कब तक कितना पैसा लगाया जाएगा, कितने टाइम का टारगेट रख रखा है 5 सालों का। ठीक है, अगला टॉपिक है वो है performance grading index for district. तो देखिए नाम से पता चल रहा है कि डिस्ट्रिक्ट जैसे परफॉर्म करेंगे उन्हीं के हिसाब से ग्रेडिंग उनको दी जाएगी। तो ये उसी को लेकर एक इंडेक्स तैयार करा गया जिसको शॉर्ट में पीजीडी, पीजीआईडी कहा जाता है। कंटेक्स्ट देख लीजिए। The first ever report on PGDI, PGID for the year 2018-19 and 2020, uh, 2019-20 was released to grade schools in Indian district. तो याद रखिए ये जो रिपोर्ट है या इंडेक्स बोल लीजिए ये जारी करा गया किस लिए दोस्तों, ग्रेड करने के लिए स्कूल्स को इन इंडियन डिस्ट्रिक्ट। तो दोस्तों भारत में जितनी भी डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पे स्कूल्स कैसे चल रहे हैं उनको ग्रेड करने के लिए ये इंडेक्स जारी करा गया है। और इसको कंडक्ट किसने करा है, इसको कंडक्ट करा है department of school education literacy ने, जो कि आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ एजुकेशन के अंतर्गत आता है। अब भाई इंपॉर्टेंस क्या है इस इंडेक्स की, इंपॉर्टेंस देख लीजिए। It will help prioritise intervention in the school education. Obviously अगर आपको पहले से ही डाटा इकट्ठा है कि डिस्ट्रिक्ट में ये स्कूल जो है बुरा परफॉर्म कर रहा है, ये बहुत ही ज़्यादा खराब है, यहाँ पे इंफ्रास्ट्रक्चर खराब है, तो ऑब्वियसली आप उसको प्रायोरिटाइज कर सकते हो और स्कूल, उस स्कूल, स्कूल की हालत इंप्रूव कर सकते हो। मेथोडोलॉजी कौन सी इस्तेमाल करी गई है इस इंडेक्स को बनाने में, देख लीजिए। It grade district in ten grades. तो दोस्तों हर डिस्ट्रिक्ट को 10 ग्रेड में बांटा गया है। देख लीजिए जैसे कि दक्ष में, दक्ष में जिसके पॉइंट जो है 90 से ज़्यादा है, उत्कर्ष में 82, 90% स्कोर है, तो ऐसे करके दोस्तों बांटा गया है। Data collection from unified district information system of education, UDISE जिसको शॉर्ट में कहा जाता है, इससे डाटा उठाया है। नेशनल अचीवमेंट सर्वे, ये भी सर्वे करता है, यहाँ से भी डाटा उठाया है। इसके अलावा शगुन पोर्टल, इनसे, इनसे भी डाटा उठाया और इन सारे डाटा को इकट्ठा करके क्लब करा और उसके बाद, उसके बाद ही डिस्ट्रिक्ट की परफॉर्मेंस समझी है। स्टेट अचीवर्स में देख लीजिए, चंडीगढ़ ने टॉप करा है स्टेट अचीवर्स में, ठीक है, गुजरात, केरला, दिल्ली, इन सब लोगों ने टॉप करा है। डिस्ट्रिक्ट अचीवर की बात करी जाए तो सीकर, झुंझुन एंड जयपुर, ये सारे के सारे राजस्थान में ही हैं और इन्होंने डिस्ट्रिक्ट अचीवर का टैग जो है इस इंडेक्स के तहत हासिल करा है। नो दक्ष अचीवर डिस्ट्रिक्ट, तो दक्ष कोई दक्ष अचीवर डिस्ट्रिक्ट नहीं रहा। अदर मैट्रिक्स देख लीजिए, national achievement survey for school education ministry of education के द्वारा कराया जाता है। School equality index grade से एंड यूटी बाय नीति आयोग, ये स्कूल इक्वालिटी किसके द्वारा आयोजित करा जाता है, नीति आयोग के द्वारा इंडेक्स बनाया जाता है, ठीक है। आप देख सकते हैं सिक्स कंपोनेंट ऑफ पीजीआईडी, आप यहाँ पे रीड कर सकते हैं। आउटकम, क्लासरूम, ट्रांजैक्शन, ये सब कुछ चेक करा जाता है, ठीक है। अगला टॉपिक है वो है revised Swachh certification protocols to sustain ODF status. तो याद रखिए रिवाइज्ड स्वच्छ सर्टिफिकेशन प्रोटोकॉल्स बनाए गए हैं ताकि सस्टेन करा जा सके ODF status, open defecation free का स्टेटस। तो इसको लेकर एक रिवाइज्ड स्वच्छ सर्टिफिकेशन बनाया गया है, ठीक है, प्रोटोकॉल बनाया गया है। स्वच्छ भारत मिशन आपको पता है अर्बन 2.0 चलाया जा रहा है भारत में, has launch the revise Swachh certification protocol. तो इसी ने ही स्वच्छ भारत मिशन अर्बन ने ही एक रिवाइज्ड स्वच्छ सर्टिफिकेशन प्रोटोकॉल लॉन्च करा है फॉर ओपन डेफिकेशन फ्री, है ना। आ, और ODF plus, ODF plus plus, इसके अलावा ओडीएफ प्लस वाटर, ये तो आपको पता होगा ना, ये सारे के सारे सर्टिफिकेट दिए जाते हैं। Swachh Bharat mission urban was launch in 2014, जिसके जरिए हम अचीव करना चाहते हैं 100% ODF status in in urban local bodies में। और 2.0 रिफर करता है कि टू द 2021, 22, 2025, 26। और ये जो आपको पता है ना स्वच्छ भारत अर्बन मिशन का 2.0 चल रहा है, 2021 से 22 में लॉन्च करा गया था और इसको 2025-26 तक चलाया जाएगा, ठीक है। ओपन डेफिकेशन फ्री देख लीजिए, जो मैं अभी आपको समझा रहा था। ओडीएफ का तो आपको फुल फॉर्म पता चल गया कि not a single person found defecation in open. ODF plus क्या है दोस्तों, इसमें दोस्तों खुले में तो कोई शौच करना नहीं चाहिए। And well maintenance community and public toilets भी डेवलप करा जाएंगे। तो ओडीएफ प्लस के तहत क्या करा जाएगा, कम्युनिटी और पब्लिक टॉयलेट डेवलप करे जाएंगे। ओडीएफ प्लस प्लस के तहत क्या करा जाएगा, all condition of ODF plus, दोस्तों जितनी कंडीशन ओडीएफ प्लस में फुलफिल है ये तो होनी ही होनी चाहिए। इसके अलावा toilets with sludge and septage management ये करा जाएगा ओडीएफ प्लस प्लस के तहत। और वाटर प्लस में क्या है दोस्तों, ये सारे के सारे ऊपर वाले तो कवर करे जाएंगे। All waste water is being treated as per the C B C P C B norms before release. अगला है गोल। गोल समझते हैं ये टॉपिक न्यूज में क्या क्यों आ गया। मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने लॉन्च करा है second phase of the going online as leaders programme, ठीक है। तो गोल का फुल फॉर्म पता चल गया ना, फिर से पढ़ देता हूँ, going online as leaders programme ये किसने लॉन्च करा है दोस्तों, मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर्स ने लॉन्च करा है। It is in partnership with Facebook India. तो याद रखिए गोल प्रोग्राम फेसबुक इंडिया के साथ लॉन्च कर, you know मतलब मिक्स करके इन्होंने लॉन्च करा है। एम क्या है गोल का, आइडेंटिफाई करना, मोबिलाइज करना और कनेक्ट करना 2500 रिनॉन्ड लीडर्स को from the industry who can personally mentor 5000 youth women from tribal communities across the country. तो दोस्तों जो भी रिनॉन्ड लीडर हैं भारत में जिन्होंने कुछ मुकाम हासिल करा है, वो 5000 जो यूथ वुमेन है ट्राइबल कम्युनिटी से जो आती हैं उनको क्या करेंगे, गाइड करेंगे इस गोल के जरिए, गोल प्रोग्राम के जरिए। डिजिटली अपस्किल 10 लाख यूथ, तो डिजिटली 10 लाख यूथ को अपस्किल करा जाएगा फ्रॉम ट्राइबल कम्युनिटीज और क्रिएट करा जाएगा platform for self help groups and those associated with TRIFED to take their product global. आपको पता है ट्राइफेड चला जा रहा है, चला जा रहा है मिनिस्ट्री ऑफ ट्राइबल अफेयर के द्वारा। और ट्राइफेड क्या है, ट्राइफेड के जरिए आपको पता होगा जो ट्राइबल के जो प्रोडक्ट्स हैं उनको ग्लोबल मार्केट तक पहुंचाने का एम है ट्राइफेड। I hope आपको पता होगा। अगला है टॉपिक दोस्तों, एक सेकंड, ये देख सकते हैं गोल यहाँ पे लिखा हुआ है। अगला है open network for digital commerce, समझते हैं जिसको ओ एन डी सी कहा जाता है शॉर्ट में, open network for digital commerce. ये नाम से पता चल रहा है कि ओपन नेटवर्क बनाया जाएगा फॉर डिजिटल कॉमर्स। आपको पता है अभी जो अमेजॉन है, फ्लिपकार्ट वगैरह है, ये ओपन नेटवर्क नहीं है, क्लोज्ड नेटवर्क है। देख लीजिए, it is an initiative of department of promotion for industry and internal trade. तो डीपीआईआईटी के द्वारा इनिशिएटिव लिया गया है और डीपीआईआईटी आपको पता है मिनिस्ट्री ऑफ कॉमर्स और इंडस्ट्री के तहत आती है। अब समझते हैं भाई open network for digital commerce है क्या। Open network for digital commerce एक नेटवर्क बेस्ड है on open protocol and will enable local commerce across segments such as mobile, grocery, food order, delivery, hotel booking, travel among others to be discovered and engaged by any network enable application. तो दोस्तों इसके ज़रिए क्या करा जाएगा, देखिए अभी जो आप सपोज मान लीजिए शॉपिंग करते हो, कुछ फूड आइटम्स या इलेक्ट्रॉनिक्स खरीदते हो, तो उसके ज़रिए आप अमेजोन वगैरह या फ्लिपकार्ट कहीं पे भी चले जाते हो। इसके अलावा जब आप होटल बुकिंग करते हो तो उसके लिए अलग जाते हो। इसके अलावा जब आप फूड खाने की चीज़ें ऑर्डर करते हो तो जोमेटो पे जाते हो, स्विगी पे जाते हो। ये अलग अलग प्लेटफॉर्म बने हुए हैं। लेकिन open network for digital commerce के जरिए क्या होगा, एक तरीके का एक ही एक आप कह लीजिए सिंगल नेटवर्क बना दिया जाएगा और उसी नेटवर्क पे आप सारे के सारे ये जो फैसिलिटीज़ हैं अलग अलग चीज़ों की, जैसे कि फूड डिलीवरी की, होटल बुकिंग की, ये सारी की सारी चीज़ें एक ही जगह पर डिस्कवर कर सकते हो और वहीं पे से आप ऑर्डर वगैरह भी कर सकते हो। फिर से रीड कर देता हूँ इसी को दोस्तों। ONDC is a network based on open protocol and will enable local commerce across segments. देख लीजिए local segments, local commerce across across segments such as mobile, grocery, food order, delivery, hotel booking and travel among others to be discovered and engaged by any network enabled application. तो जो भी आप एप्लीकेशन इस्तेमाल करो उसी के जरिए सब कुछ ये सारी की सारी फैसिलिटी हासिल कर सकते हो। The platform aims to create new opportunities. कब डिजिटल मोनोपोलीज, आपको पता है आजकल बहुत सारा डिजिटल मोनोपोलीज चल रही है, जैसे कि अमेजोन की मोनोपोली, फ्लिपकार्ट की मोनोपोली है ना, बहुत सारी मोनोपोलीज आ रही है। तो उसी मोनोपोली को खत्म करने के लिए ये ओपन डिजिटल प्लेटफॉर्म लॉन्च करा गया है दोस्तों, ठीक है। Open network for digital commerce देख लीजिए यहाँ पे। ONDC is implemented a user shopping और any app that is registered with the network will see product from the catalogs of multiple sellers, e-commerce apps, listed local stores, mall merchants among others, and can choose who they want to purchase from. तो ऑब्वियसली सारे के सारे एक ही जगह पे आपको मिल जाएगा, सारे कॉमर्स, सारे कस्टमर्स जो भी बेच रहे हैं, मतलब कस्टमर्स बोल रहा हूँ, जो भी आ, मतलब सेलर हैं, सब कुछ जो बेच रहे हैं आपको एक ही जगह पे मिल जाएगा। तो आपकी मर्जी होगी कि आप किससे खरीदना चाहते हो या किससे नहीं, ठीक है। अगला है इंटरनेशनल न्यूज़। इंटरनेशनल न्यूज़ में समझते हैं, पहला टॉपिक है world summit on the information society forum. समझते हैं world summit on the information society forum 2022 ये न्यूज़ में क्यों आ गया। The forum was held recently Geneva Switzerland. तो याद रखिए ये जो फोरम है जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसकी मीटिंग हुई थी। The world summit on the information society forum 2022 represent करता है यूनाइटेड नेशन का first largest annual gathering of the communication technologies for development community, ठीक है। इसको को ऑर्गेनाइज किसने करा था? तो इसको को ऑर्गेनाइज करा था इंटरनेशनल टेलीकम्युनिकेशन यूनियन, जिसको आईटीयू शॉर्ट में कहा जाता है। इसके अलावा यूनेस्को, यूएनडीपी, यूएनसीटीएडी और इन सभी लोगों ने क्लोज कोलैबोरेशन करा था किसके साथ? With all W S I S action line facilitators के साथ। थीम देख लीजिए 2022 की थीम थी दोस्तों आईसीटीज फॉर वेलबींग, ठीक है, इंक्लूजन रिजिलियंस, ये थीम थी। W S I S cooperation for accelerating programme on the S D G.
तो दोस्तों एसडीजी को डेवलप करने के लिए दोस्तों कोऑपरेशन करा जा रहा है इसके लिए भी, ठीक है। ऑब्जेक्टिव क्या है? It is a unique two phase United Nations summit that was initiated in order to create evolving multi-stakeholder platform in, aimed at addressing the issues raised by information and communication technologies through a structured and inclusive approach at national, regional और international level के ऊपर। अगला टॉपिक है India, Israel, US, UAE are participating in the I two U two summit. तो दोस्तों आई टू यू टू से आपको फुल फॉर्म पता चल गया ना। आई से है दोस्तों इसराइल, टू से है दोस्तों आई का मतलब है इसराइल और देखिए इसराइल और इंडिया, आई देखिए इन दोनों के नाम जो है आई आई से शुरू हो रहे हैं कि नहीं हो रहे, आई इंडिया और इसराइल। वैसे ही तो आई टू क्या हो गया, आई जो है दो बार है, यू टू क्या हो गया, यूएस और यूएई, तो यू यू दो बार आ रहा है। तो आई टू यू टू एक नया ग्रुप बना है जिसमें ये चार देश हैं और इन्हीं की हाल ही में सबमिट हुई है। देख लीजिए, US president will host a virtual summit with the prime minister of India, Israel prime minister and UAE president during the visit to West Asia from the July thirteen. तो आपको पता है जो बाइडन जो है वेस्ट एशिया की मीटिंग पर गए थे और वहाँ इसराइल में बैठ के इन्होंने ये ऑलरेडी मीटिंग कंडक्ट कर चुके हैं, ठीक है, आपने इसके बारे में पढ़ लिया होगा, ठीक है। आई टू यू टू मैं बता चुका हूँ, I for India, Israel and U for US और UAE. I two U two grouping देख लीजिए, previously called previously called International Forum for Economic Cooperation. तो पहले आई टू यू टू का नाम क्या था, International Forum for Economic Cooperation. The group is already being dubbed dubbed the new Quad. तो दोस्तों इसको कई लोग जो है आई टू यू टू को नया क्वाड भी बुला रहे हैं और द मिडल ईस्टर्न क्वाड भी बुला रहे हैं along the lines of quadrilateral security dialogue. आपको पता है ना क्वाड में कौन कौन से, Australia, Japan, US, India member हैं और उसी की तरह इसको भी वेस्ट एशिया का क्वाड भी बुलाया जा रहा है। क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग समझते हैं, क्वाड्रिलेटरल सिक्योरिटी डायलॉग न्यूज में क्यों आ गया। Q S D often called the Quad is strategic dialogue between the United States, India, Japan और ऑस्ट्रेलिया। ये तो आपको पता है ना क्वाड जो है चार देशों के बीच में है। The dialogue was started in 2007, 2007 में स्टार्ट करा था जापान के पीएम शिंजो आबे ने, in response to the increasing Chinese aggression in South China. और आपको पता है चाइना को काउंटर करने के लिए ही क्वाड खोला गया था, ठीक है। And was accompanied by one of the largest joint military exercise of the modern era, Malabar exercise. तो आपको पता है क्वाड के बीच में ही एक एक्सरसाइज भी होती है जिसका नाम है मालाबार एक्सरसाइज, तो ये पता होना चाहिए, ठीक है। नॉर्दर्न आयरलैंड आयरलैंड प्रोटोकॉल। तो दोस्तों आज का लेक्चर यहीं पे रुकते हैं। अगला जो टॉपिक है नॉर्दर्न आयरलैंड प्रोटोकॉल, इसको अगले लेक्चर में कवर करेंगे। अगर आपको लेक्चर पसंद आया तो लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मिलते हैं अगली वीडियो में।